हेलो गाईज, वेलकम टू माई चनल NCRTN Plugged और इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे चप्टर नमर 7 Alternating Current अभी तक जो हमने बात की थी उसमें हमने DC Current की बात की थी DC Current, Direct Current Direct Current वो Current है जिसमें टाइम के साथ जो Current वेरी नहीं करता जिसके Direction Change नहीं होती उसी को हम DC बोलते हैं लेकिन अब हम बात करेंगे Alternating Current की Alternating Current या Alternating Voltage वो Current या Voltage है जो टाइम के साथ टाइम के साथ जिसके Direction वेरी करेगी ठीक है? तो चलो स्टार्ट करते हैं NCRT के Line वा Line मैं आपको explain करता हूँ सबसे बहले हम Article No. 7.1 Introduction Paragraph आपको समझेंगे तो We have so far considered Direct Current Sources and Circuit with DC Sources तो अभी हमने DC Sources की बात किये इस Current do not change direction with time तो इसमें जो होगी Direction टाइम के साथ चेंज नहीं होगी एक ही Direction में Current फ्लो करेगा एक्जामपल जो हमने बैटरी का एक्जामपल दिया एक सेल कनेक्ट किया हमें एक सर्किट में तो आप देखोगे इसमें हमें सब पॉसिटिव से नेगिटिव की तरफ की Current फ्लो करता है तो सी में टाइक्शन में Current फ्लो करेगा ओके बट वोल्टेज जेसन Current that vary with time are very common लेकिन जो वोल्टेज और Current जो टाइम के साथ वेरी करेगा वह बहुत कामन है और जो हमारे घरों में सप्लाइ आती है बिसी के लिए वो एसी की आती है तो साइन फंक्शन की तरह यह वेरी करेगा साइन फंक्शन आपने पढ़ा होगा मैस में तो इस तरह साइन फंक्शन करवाएगा तो यह लगातार इसकी डारेक्शन चेंज होगी अभी हम देखेंगे इसकी डारेक्शन जो जो एसी की फ्रिक्वेंसी है इंडिया में वह 50 हर्स है कहने का मतला है यह एक सेगेंड में 50 बार एक डिरेक्शन में और 50 बार दूसरे डिरेक्शन में फ्लो करता है तो उसको आगे देखी हैं, इसके बाद, इस ही को हम, इस ही voltage को हम, alternating voltage या AC voltage short में बोलेंगे, और current जो इस से current driven होगा उसको हम, AC current या alternating current बोलेंगे, तो पूरा चेप्टर हमारा alternating current पर ही based नाम ही alternating current है, ठेक है, तो आगे देखते हैं फिर, today most of the electrical devices we use required AC voltage तो आजकल जो हम आजकल जो हम devices use करते हैं जादा तर डिवाइस AC voltage पे ही रन करते हैं ओके दिस इस mainly because most of the electrical energy sold by power companies is transmitted and distributed as an alternative current ठेक है ऐसा क्यों है तो क्योंकि जितने भी क्योंकि जो electrical energy हमें supply की जाती है वो basically AC ही है ठेक है AC ही supply के जाती है जो companies है power companies वो AC supply करती है और transmit करती है और ऐसा क्यों है इसके बीछे दोर main reasons है जो हम देखेंगे इसमें ठेक है the main reason for preferring use of AC voltage over DC voltage is that AC voltage can be easily and efficiently converted from one voltage to another by the means of transformers अभी हम transformer पढ़ेंगे आगे और देखेंगे कि हम transformer में बहुत easily AC की voltage को increase और decrease कर सकते है step up transformer पढ़ेंगे जिसमें हम AC की voltage को increase कर पाएंगे step down transfer on में AC की voltage को decrease कर पाएंगे बहुत efficiently जो की direct current के लिए करना impossible है तो पहला reason ही होगा step down step up कर सकते हैं बहुत easily AC को दूसरा reason further electrical energy can also be transmitted economically over long distances तो हम जब long distance travel करना है तो देखो basically जब हम अभी हमने देखा जो long AC की voltage हम कम कर सकते हैं एक है voltage को कम या जारा कर सकते हैं तो जब हमें long distance travel करना होता है supply करना पड़ता है AC को तो हम क्या करते हैं voltage को increase कर देते हैं तो हम क्या करते हैं बहुत high voltage में increase करते हैं जिससे क्या होगा अभी हम देखेंगे वो power input power का formula basically V into I है तो हम जब voltage बढ़ा देंगे तो current की value decrease कर जाएगी और इससे क्या होगा जो loss होगा in the form of heat energy तो हमें पता ने heat का formula क्या होता है heat dissipated juice law of heating I square R T जब हम current की value decrease कर देंगे क्योंकि हम voltage increase कर रहे हैं तो उससे क्या होगा जो heat loss है वो काफी अध्तक तो यह advantage है बहुत बड़ा advantage है जिससे हम काफी energy save करेंगे और काफी इससे हमारी एकोनॉमिक है इससे बहुत हमारा ने तो बहुत सारा पैसा in the form of heat energy loss हो जाएगा अगर हम AC को down इसकी voltage को increase न करे तो AC का यह बहुत आद्वान्टेजिस से हम बहुत इससे हम बहुत इससे हम बहुत इंपॉर्टेंट भी है इसके अलावा AC circuit exhibit characteristics which are exploited in many devices of daily use ठीक है और AC की कुछ characteristics से जो हम कुछ devices पढ़ेंगे अभी chapter में भी इसको देखना है जैसे की radio में ठीक है टेलिविजन में जब हम अलग अलग channels देखते हैं तो AC की ही कुछ characteristics है जिसको हम use करते हैं ठीक है LCR circuit अब यह देखेंगे ठीक है तो उसको समझेंगे for example whenever we turn tune our radio to a favorite station we are taking advantage of a special property of AC circuit one of many that you will study in this chapter तो हम जब हम radio को tune करते हैं एक particular channel में तो हम AC की resonance की बात हम जब करेंगे तब हम यह समझ में आएगा ठीक है कैसे हम AC की एक प्रॉपर्टी का AC circuit की प्रॉपर्टी का ही use कर रहे है तो यह सारी चीज़े ही हम इस chapter में पढ़ेंगे ठीक है तो next video में start करेंगे है 7.2 article AC voltage supply to a register ठीक है तो next video में बात करेंगे thanks for watching this video अगर वीडियो समझ माई पसंद आए तो please like करना और subscribe करना ताकि आपको वीडियो नेक्स मिलते हैं रूसका नोटिविकिंग आपको मिलता रहे and last minute thanks for watching